नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में know yourself know your money book summary में हम चार मनी क्वाड्रेंट क्लासरूम्स, धन संबंधी सात ट्रेंड्स, धन से उत्पन्न भय, खर्च के पीछे की मानसिकता, बचत के पीछे की मानसिकता और पैसे दान करने के पीछे की मानसिकता को समझने का प्रयास करेंगे। लेखिका rachel cruze द्वारा लिखित know yourself know your money book हमें उन पहलुओं की ओर ले जाती है जो हम नज़रअंदाज करते हैं। ये बुक बताती है कि अधिक मेहनत से प्राप्त फाइनेंशियल सफलता भी कुछ ही दिनों की मेहमान हो सकती है, अगर हम पैसे के मानसिकता और भावनात्मक पहलू को मैनेज नहीं करते हैं तो। इसलिए पुस्तक हमें अपनी फाइनेंशियल मानसिकता में गहराई से उतरने पर जोर देती है। फाइनेंशियल सफलता अधिकतर अपनी मेहनत पर नहीं बल्कि मानसिकता पर निर्भर करती है। इसलिए हमारे लिए पैसे बनाने से पहले अपनी मानसिकता पर काम करना जरूरी हो जाता है। चार मनी क्वाड्रेंट क्लासरूम्स। जब हम अपने जीवन के पैसे के क्लासरूम को देखते हैं तो हमें पता चलता है कि पैसे के बारे में हमने दो तरह से सीखा है। पहला, हमारे माता-पिता भावनात्मक रूप से पैसे के बारे में क्या सोचते थे और पैसे की परेशानियों पर किस प्रकार की भावनात्मक प्रक्रिया देते थे। दूसरा, जब पैसे के बारे में बात करने की बारी आती थी तब अपने माता-पिता मौखिक रूप से पैसे के बारे में क्या बताते थे, किस प्रकार परिस्थितियों को छुपाने की कोशिश करते थे। हम किसी चीज़ के बारे में मिलने वाली सकारात्मक या नकारात्मक भावनाओं के माध्यम से भावनात्मक संचार का अनुभव करते हैं, भले ही हम इसका सटीक कारण न बता पाएं। जब भावनात्मक संचार सकारात्मक होता है तो हम शांत महसूस करते हैं और जब यह नकारात्मक होता है तो हम तनाव महसूस करते हैं। पहले दो मिनी क्लासरूम्स भावनात्मक रूप से तनावग्रस्त क्वाड्रेंट हैं, जिसमें एंक्शियस भावनात्मक रूप से तनावग्रस्त और मौखिक रूप से बंद और अनस्टेबल भावनात्मक रूप से तनावग्रस्त और मौखिक रूप से खुला क्वाड्रेंट क्लासरूम्स शामिल है। इसके बाद भावनात्मक रूप से शांत मनी क्वाड्रेंट आता है, जिसमें अनअवेयर भावनात्मक रूप से शांत और मौखिक रूप से बंद और सिक्योर भावनात्मक रूप से शांत और मौखिक रूप से खुला क्वाड्रेंट क्लासरूम्स शामिल है। ये चार मनी क्वाड्रेंट कुछ इस प्रकार है। एक, एंक्शियस क्लासरूम। यदि हम पैसों को लेकर चिंता या तनाव महसूस करते थे और पैसों के बारे में कभी या बहुत कम बात करना पसंद करते हैं, तो हम इसी क्लासरूम्स में पले बड़े हैं। दो, अनस्टेबल क्लासरूम। पैसे को लेकर अपने माता-पिता आपस में, बच्चों के साथ, परिवार के साथ, कभी-कभी अजनबियों के साथ भी बहस करते हैं। तीन, अनअवेयर क्लासरूम। अगर हम इस क्लासरूम्स में पले बड़े हैं तो शायद हमें पैसे की चिंता नहीं रही होगी, क्योंकि वास्तव में हम नहीं जानते कि पैसे कैसे काम करते हैं या हमारे माता-पिता द्वारा हमें नहीं बताया जाता है कि पैसे की क्या वैल्यू है। चार, सिक्योर क्लासरूम्स। ये क्लासरूम्स ऐसे घरों को दर्शाते हैं जहां माता-पिता स्वस्थ पैसे की आदतें अपनाते हैं।
यहाँ पैसे से तनाव नहीं होता, क्योंकि माता पिता जानते हैं कि इसे कैसे अच्छी तरह से मैनेज किया जाए। धन संबंधी सात ट्रेंड्स। ध्यान रखें कि ये प्रवृत्तियाँ इस बात पर निर्भर करती हैं कि हम पैसे से कैसे निपटते हैं और उन्हें दूसरों के समाने कैसे प्रस्तुत कर रहे हैं। लेकिन किसी भी प्रवृत्ति में होना सही या गलत नहीं है, इसे बस एक बेहतर सोच को अपनाने और पहचाने के रूप में लेने से हम पैसे के प्रति बेहतर मानसिकता अपना सकते हैं। लेखिका हमें पैसे की प्रवृत्तियों को समझने का एक पैमाना देती है, जिससे हम अपने सोचने और कार्य करने के तरीकों को समझ सकते हैं, जिससे हम अपने वित्तीय लक्ष्यों पर तेजी से प्रगति कर सकते हैं। पैसे की प्रवृत्तियाँ कुछ इस प्रकार है। एक, बचतकर्ता या खर्चकर्ता। बचत की मानसिकता होने पर हम पैसे बचाने के बारे में पहले सोचेंगे। वही खर्चकर्ता की मानसिकता होने पर हम उस पैसे से क्या खरीद सकते हैं इसके बारे में पहले सोचेंगे। दो, बेवकूफ़ या स्वतंत्र आत्मा। बेवकूफ़ अपनी चीज़ों को व्यवस्थित रखना पसंद करते हैं। वही मुक्त आत्माएँ वाले लोग चलो जीवन का आनंद लेते हैं कि मानसिकता वाले होते हैं। तीन, अनुभव या चीजें। अपने पैसे से कुछ लोग किसी भौतिक वस्तु की तुलना में एक बेहतर स्मृति बनाना ज़्यादा पसंद करते हैं। वहीं कुछ लोग नए प्रोडक्ट जैसे हेडफोन या गैजेट पर पैसा खर्च करते हैं। चार, गुणवत्ता या मात्रा। कुछ लोग गुणवत्ता वाली वस्तु पर पैसा खर्च करना पसंद करते हैं, जबकि अन्य ज़्यादा मात्रा में मिलने वाली अनेकता का आनंद लेते हैं। पाँच, सुरक्षा या स्थिति स्टेटस। सुरक्षा की मानसिकता वाले लोग पैसे के प्रति डर की भावना रखते हैं। स्थिति वाले लोगों के लिए पैसा होना व्यक्तिगत उपलब्धि है। छह, बहुतायत या कमी। जो लोग बहुतायत की ओर झुकाव रखते हैं, उनका मानना है कि हर किसी के लिए हमेशा पर्याप्त से अधिक होता है। कुछ लोगों की मानसिकता कमी वाली होती है। वे इस विश्वास के आधार पर पैसे के फैसले लेते हैं कि संसाधन सीमित हैं। सात, प्लान दान या स्पॉन्टेनियस दान। एक स्पॉन्टेनियस दाता खुद को मदद करने से रोक नहीं पाता है। आमतौर पर प्लान दाता अपने संसाधनों और धन को बहुत गंभीरता से लेते हैं, वे हर चीज के लिए दान नहीं करते हैं। धन से उत्पन्न भय। मानो या न मानो, हम में से हर एक को पैसे से जुड़े डर हैं या रहे हैं। वास्तव में रिसर्च से पता चलता है कि पर्याप्त पैसा न होना उन दस चीज़ों में से एक है जिनसे इंसान सबसे ज़्यादा डरते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारे पास कितना पैसा है या हम कितना कमाते हैं, हर किसी को पैसों से जुड़े डर का अनुभव होता है। इन पैसे से जुड़े डर को कम करने के लिए लेखक तीन स्टेप की एक रणनीति हमारे साथ साझा करते हैं जो इस प्रकार है। एक, नाम देना। जब हम अपने डर को पहचान लेते हैं और नाम देते हैं तो यह अब छाया में छिपकर हमारे व्यवहार को नियंत्रित नहीं कर सकता बिना हमें पता चले।
दो, सच्चाई पर ध्यान केंद्रित करना। हमें डर को स्वीकार कर अपने डर की सच्चाई पर ध्यान केंद्रित करने का प्रयास करना चाहिए। तीन, मदद के लिए आगे बढ़ना। इसका मतलब है कि हम अपने डर के बारे में ईश्वर और दूसरों से सार्थक तरीके से जुड़ रहे और जहां भी ज़रूरत हो वहां दूसरों की मदद ले। अब हम उन डरों को जान लेते हैं जिन पर हमें इस रणनीति का उपयोग करना है। वे डर कुछ इस प्रकार है। एक, अगर मेरे साथ कुछ बुरा होता है तो क्या मैं आर्थिक रूप से जीवित नहीं रह पाऊंगा? दो, समय बीतता जा रहा है, मैं जो करना चाहता था वह मैं नहीं कर पाऊंगा। तीन, मैं पैसे से नहीं जीत सकता क्योंकि मैं बहुत होशियार नहीं हूँ। चार, मैं सफल नहीं हो सकता क्योंकि दुनिया इसी तरह काम करती है। पाँच, मैं कभी भी आगे नहीं बढ़ पाऊंगा क्योंकि मैंने पैसों के मामले में बहुत बड़ी गलतियां की हैं। छह, मुझे डर है कि मेरा भी हाल मेरे माता पिता जैसा हो जाएगा। ये सभी वे डर है जो हमें धन के स्रोतों से दूर ले जाते हैं और हम कड़ी मेहनत करने के बाद भी धन हासिल नहीं कर पाते हैं। लेकिन अब हमें पता है कि डरों पर काम करना है, तो क्यों न डरों पर विजय की यात्रा शुरू की जाए। डर आमतौर पर ऐसी चीज़ नहीं है जिसका हम एक बार सामना करते हैं और फिर यह हमेशा के लिए चला जाता है। यह ऐसी चीज़ है जिसका हम जीवन भर अनुभव करते हैं। ये बात शुरू में निराशाजनक लग सकती है, लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि डर एक उपहार भी है। खर्च के पीछे की मानसिकता। हम जो कपड़े खरीदते हैं, जिस कार को चलाना चाहते हैं, अपने घर में जो फर्नीचर रखते हैं, अपने बच्चों के लिए खिलौने रखते हैं, अपनी छुट्टियां मनाते हैं, यहाँ तक कि किराने की दुकान से मिलने वाला खाना और हम किस किराने की दुकान से खरीदारी करते हैं, इन सब के बारे में सोचें। हम जो खरीदते हैं वह क्यों खरीदते हैं? खर्च करने की भावनाएं इस प्रकार काम करती है। जब हम अपने जीवन से प्यार करते हैं तो हम अपने और अपने परिवार के लिए सबसे अच्छा क्या है, इसके आधार पर खरीदारी करते हैं। जब हम किसी और के जीवन से प्यार करते हैं तो हम इस आधार पर खरीदारी करते हैं कि दूसरे क्या सोचेंगे। अपने लिए पैसे खर्च करना स्वार्थी नहीं है। अपने लिए पैसे खर्च करने का मतलब है अपने उद्देश्य और मूल्यों के प्रति सच्चे रहना, जो हमें प्रेरित करते हैं, जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, या हम दुनिया को क्या अनोखे उपहार दे सकते हैं। दूसरों के लिए कोई वस्तु खरीदते समय थोड़ा इंतजार करें। इसका मतलब यह नहीं है कि हम उस वस्तु को कभी नहीं खरीद सकते। इसका मतलब यह है कि हमें पहले सही सोच रखनी होगी। जब इसके पीछे की प्रेरणा सही होगी तो हम सबसे अच्छा खर्च करने का फैसला लेंगे। खर्च को कम करने और सही खर्च करने के लिए प्रेरित रहने के लिए लेखक कुछ नियम बताते हैं जो इस प्रकार है। एक, अपने अंदर चीज़ों के प्रति संतोष जगाए। दो, किसी और के लिए नहीं बल्कि अपने लिए पैसा खर्च करना। तीन, जब खुद के लिए पैसा खर्च करते हैं तो हमें क्यों का जवाब पता होना चाहिए कि क्या खरीदारी अच्छी है और क्या नहीं।
चार, सिर्फ इसलिए पैसा खर्च न करें क्योंकि यह अच्छा लगता है। पाँच, अपना बजट बनाना और उस पर अड़े रहना। बचत के पीछे की मानसिकता। जब हमें इस बात का एहसास होता है कि कर्ज से बाहर निकलने के लिए क्या करना होगा, तो हमें दो बातें पता होती है। पहली, बचत न करना महंगा पड़ सकता है, और दूसरी, अपने पैसों के लिए एक योजना बनाने की ज़रूरत। लेकिन बचत न होना दूसरी समस्या की भी एक चेतावनी है कि हम अपने सपनों के प्रति सचेत नहीं हैं। ज़्यादातर लोग इस बारे में नहीं सोचते कि बचत और सपने देखने आपस में कितना गहरा संबंध रखते हैं। लेकिन अगर हम बचत नहीं कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हम अपने किसी भी सपने के लिए काम नहीं कर रहे हैं। जब बचत की बात आती है, तो कुछ सपने देखने वालों को यह आसान लगता है क्योंकि वे अपने सपने के प्रति बहुत कमिटेड होते हैं। वे अपने सपने से इतना प्यार करते हैं कि वे इसके लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। भले ही उन्हें व्यवसाय शुरू करने या नया करियर बनाने के लिए डिग्री हासिल करने के लिए या आवश्यक उपकरण खरीदने के लिए दो साल की बचत करनी पड़े। हम अपने सपने के प्रति जितना अधिक कमिटेड होंगे, उसे प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करना उतना ही आसान होगा। सपने देखने वालों के लिए बचत करना भी मुश्किल हो सकता है क्योंकि उनके पास हर दिन नए विचार आते हैं और उन सभी के लिए बचत करने की ज़रूरत होती है। लेकिन सपने देखने वालों को ये ध्यान रखना होगा कि वे केवल सही विचारों का ही पीछा करें। पैसे दान करने के पीछे की मानसिकता। कल्पना कीजिए कि हम सौ डॉलर के नोट को अपनी मुट्ठी में इतनी मजबूती से पकड़े हुए हैं कि कोई भी उसे हमारी मुट्ठी से छुड़ा नहीं सकता। इसे मुट्ठी बंद करना कहते हैं और दुनिया के ज़्यादातर लोग इसी तरह से अपना पैसा पकड़ते हैं। बहुत से लोग सिर्फ अपने बारे में सोचते हुए ज़िंदगी जीते हैं। पैसे के बारे में हम दो तरह से सोच सकते हैं और दोनों ही हमारे दिल की स्थिति को प्रभावित करते हैं। या तो हम खुले हाथों से जी सकते हैं जैसे कि हम अपने पैसे के मैनेजर हैं और इसे अच्छी तरह से मैनेज करना जानते हैं, या हम कंजूस होकर जी सकते हैं जैसे कि यह सब हमारा है और इसे अपने पास ही रखना है। खुले हाथों से जीने का मतलब है कि हम समझते हैं कि हमारा यहाँ कुछ भी नहीं है। सच्ची वित्तीय शांति तब मिलती है जब पैसा हमारा मालिक नहीं बल्कि हमारा साधन होता है। और ऐसा तब नहीं हो सकता जब हमारी आत्मा की खुशी पैसे पर निर्भर हो। देना ही वह तरीका है जो हमें ये जानने में मदद करता है कि सच्ची सुरक्षा कहाँ से आती है। देने से हमारे हाथ फिर से खुल जाते हैं और हमें भरोसा होता है कि अगर हम बांटेंगे तो हमारी भी ज़रूरतें पूरी होंगी। लेखक उदारता के तीन फायदे बताते हैं जो इस प्रकार है। ये हमें बेहतर इंसान बनाता है। ये हमें सच्ची खुशी देता है। ये हमारा विश्वास बढ़ाता है। हमने देखा कि खुले हाथ से जीना क्यों ज़रूरी है ताकि हम वह वित्तीय शांति पा सके जो हम सभी चाहते हैं। अब आइए सबसे बड़े कारणों में से एक पर नज़र डालें जिसके कारण लोग दान नहीं देते, क्योंकि वे पर्याप्त पैसा नहीं कमा पाते। अब जब देने की बात आती है तो लेखक हमें एक चेतावनी भी देते हैं, सावधान रहे कि हमारा देना भावनात्मक रूप से ऑटो पायलट पर न चले। जो आसान या सुविधाजनक है उसे देने से हमारा दिल बेहतर महसूस नहीं करता।
बेहतर महसूस के लिए हमें यह महसूस करने की ज़रूरत है कि हम कैसे और कितना दे रहे हैं। book summary कंक्लूजन। इस book summary में हमने छह महत्वपूर्ण बातों के बारे में जाना, जो इस प्रकार थी। पहली, चार मनी क्वाड्रेंट क्लासरूम्स हमें अपनी पैसे की मानसिकता को समझने में मदद करते हैं। दूसरी, धन संबंधी सात प्रवृत्तियां हमारी मानसिकता का स्टेटस बताती है। तीसरी, पैसे आने के साथ पैसे का डर भी आता है। चौथी, हम कोई चीज़ क्यों खरीदते हैं ये हमें पता होना चाहिए। पांचवी, बचत हमारे सपनों से गहराई से जुड़ी होती है। और छठी, दान और अधिक पाने का एक तरीका है। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें।